आप सभी को प्रणाम, मैं राजन सिंह। आज हम जिक्र करेंगे कि मल्ल शब्दों का जिक्र कहाँ, किस जगह पर कैसे है, उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। संघी कुलों का इतिहास गोरखपुर और उससे सटे क्षेत्रों में उत्तर वैदिक काल में मिलता है। महाकाव्य रामायण और महाभारत में इस संघ के पूर्वजों का उल्लेख है। संघ वही जो सैथवार-मल्ल क्षत्रिय संघ है। प्राचीन इतिहास में इनका नजदीकी संबंध श्री लक्ष्मण, बुद्ध और महावीर से रहा है। शहजादे खुर्रम के विद्रोह को कुचलने में, जागीर और ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ विद्रोह करने में और सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इनका अहम योगदान रहा है। वैदिक साहित्यों और रामायण महाकाल में भी इनका जिक्र रहा है। शुरुआती वैदिक साहित्यों में मल्ल शब्द का प्रयोग किसी समुदाय विशेष के लिए न कर पारंपरिक पहलवानों के लिए किया गया है। इसी कारण उस काल तक मल्ल उपनामधारी योद्धा समुदाय के न होने की संभावना है। आगे चल रामायण और महाभारत विदेह और मल्ल क्षत्रियों का उल्लेख करते हैं। विदेह का उल्लेख रामायण में उस समय होता है जब श्री राम मिथिला के इक्कीसवें जनक राजा सीरध्वज की पुत्री वैदेही सीता उर्फ मैथिली के साथ परिणय सूत्र में बनते हैं। महाभारत विदेह का उल्लेख उस समय करता है जब विदेह राजकुमार द्रौपदी के स्वयंवर में भाग लेते हैं और युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ के समय भीम उनको हरा देते हैं। महाकाव्यों के वर्णन के आधार पर यह अनुमान लगाया जा सकता है कि विदेह आर्यों के उत्तरी पूर्व दिशा की तरफ आने और बसने के बाद योद्धाओं का एक दूसरा समूह इस क्षेत्र की तरफ आया। उन योद्धाओं को राजा चंद्रकेतु उर्फ मल्ल के नाम पर जाना गया। रामायण लिखता है कि लक्ष्मण अपने छोटे पुत्र चंद्रकेतु को मल्ल नाम से पुकारते थे क्योंकि वह मल्ल युद्ध में निपुण थे। वाल्मीकि रामायण के अनुसार लक्ष्मण के प्रथम पूर्वज इक्ष्वाकु थे। उनके छब्बीसवें वंशज राजा दशरथ थे। राजा दशरथ के चार पुत्र राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न थे। अपने जीवन के अंतिम काल में राम ने अपने समूचे राज्य को अपने पुत्रों और भतीजों में बांट दिया था। इस बंटवारे के अंतर्गत भरत के दोनों पुत्रों को सिद्ध नदी के किनारे बसा गांधार देश मिला। वहां बड़े पुत्र तक्ष ने तक्षशिला नाम से राजधानी बनाई तथा छोटे ने पुत्र ने जो थे उनके पुष्कल वह पुष्कौली नाम से राजधानी बनाई। यमुना नदी के किनारे बसा सत्वतो देश जिसे शत्रुघ्न ने लवणासुर को हराकर जीता था, उनके दोनों पुत्रों सुबाहु और सरसेन को मिला।
दोनों ने मिलकर वहां मधुबन नाम से राजधानी बसाई, जिसे आज मथुरा नाम से जाना जाता है। कौशल देश का पूर्वी हिस्सा लक्ष्मण के दोनों पुत्रों अंगद और चंद्रकेतु को मिला। बड़े पुत्र को कारूपत देश मिला, जिसके अंतर्गत वर्तमान समय में जो है वो बस्ती का पूर्वी हिस्सा और गोरखपुर जिले का पश्चिमी हिस्सा शामिल है। छोटे पुत्र चंद्रकेतु को कारूपथ का पूर्वी हिस्सा मिला। उन्होंने वहां चंद्रकांता नामक राजधानी बसाई। चूंकि चंद्रकेतु को लक्ष्मण जो है वो मल्ल उपाधि से पुकारते थे, मल्ल नाम से पुकारते थे। वाल्मीकि रामायण में चंद्रकांता देश को मल्ल राष्ट्र और मल्लभूमि भी लिखा गया है। राम के दोनों पुत्रों लव और कुश को शरावती और कुशावती देश मिला। वर्णन के अनुसार कुशावती देश कारूपथ के पूर्वी हिस्से के अंतिम छोर मल्लभूमि से सटा हुआ था, जिसे आज कुशीनगर या कसिया के नाम से भी जाना जाता है। लव का देश कुशावती के समीप ही बसा था, लेकिन वर्तमान में उसे रेखांकित नहीं किया जा सका है। यह व्यवस्था कुछ समय तक ही चली, लेकिन राम की मृत्यु के पश्चात कुश को अयोध्या की भी जिम्मेदारी उठानी पड़ी। कुछ सालों तक कुश ने कौशल देश पर कुशावती से राज्य किया, लेकिन अयोध्यावासियों के आग्रह पर वह लव के साथ अयोध्या लौट आए। तत्पश्चात कुश अयोध्या में बसे बस गए और लव के लव ने समीप ही श्रावस्ती नाम कौशल देश के पूर्व का संपूर्ण क्षेत्र मिल गया। अब उनके राज्य में वर्तमान समय के अनुसार गोरखपुर जिले का पूर्वी हिस्सा, कुशीनगर और देवरिया जिले का कुछ हिस्सा बड़ी गंडक तक भी आ गया। आगे चल कुशावती, कुशीनगर या कसिया जो है, चंद्रकेतु ने अपनी राजधानी बना ली और उनके वंशजों ने संपूर्ण क्षेत्र पर यहीं से राज्य किया। महाकाव्य महाभारत मल्लों का उल्लेख अंग, वंग और कालिंग के साथ पूर्वी समुदाय के रूप में मिलता है। वह इस देश को मल्लराष्ट्र के नाम से संबोधित करता है। युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ के समय भीम द्वारा राजा को हराने की बात और मल्ल राजा को महाभारत युद्ध में पांडवों की तरफ से भाग लेने का भी उल्लेख करता है, लेकिन राजा या किसी मल्ल राजकुमार के आहत होने की बात नहीं करता है। महाभारत के सभा पर्व में कौशल देश के नजदीकी रहने वाले मल्लों को उत्तरी पावा के और उससे दूर दक्षिणी में रहने वाले मल्लों को दक्षिणी मल्ल कुशीनारा कहा गया है। अब तक के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले भाग में अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर करके समाज के सभी लोगों के पास पहुंचाइए ताकि सभी लोग इस जानकारी को पा सकें, जान सकें। धन्यवाद।